नमस्कार, उशा चाबरा इंस्टिटूट फॉर क्रियेटिव एंगेजमेंट में एक बार आपका फिर से स्वागत है हर सब्ता हम आपके लिए एक कारिक्रम लेकर उपस्थित होते हैं जिसका नाम है गुफ्तगूप इसमें हम आपकी मुलाकात ऐसी शक्सियत से कराते हैं जो कि कुछ अलग हट कर कुछ अच्छा काम कर रहे हैं और अपने शित्र में बेतरी कारे कर रहे हैं तो आज हमारे इस श्रिंखला की इस कड़ी में हमारे साथ जुड़ी है गीता रामनुजम जी मैम बहुत बहुत आभार के आपने माना कि आप यहां आएंगे नमस्कार मैम बहुत-बहुत स्वागत है यहां पर नमस्ते नमस्ते वाइब तो मैं पहले आपका इंटॉड़क is an internationally renowned storyteller, master trainer, educator and academician. She founded Kathalia's International Academy of Storytelling in 1998 in Bangalore, the only credible and globally recognized academy for storytelling in the world with affiliations to USA, Scotland and Sweden. Gita Ramanujam is an Ashoka Fellow and has widely traveled to 43 countries and the 27 states in India to establish storytelling as a tool of learning and also to set up centers. Gita has several awards to her credit including the recent international award for the best storyteller at Bocardieu Storytelling Festival at Brazil and the Governor's Award in Tamil Nadu for the best story narrator. She was also recognized and mentioned by our Prime Minister Modi ji in Man Ki Baat program. So ma'am, आपका ये जो सफर है आज यहां मन की बाद आप प्राइमनिस्टर तक आप पहुंच गए है और शुरुवात जो है कहां से हुई जब आप एक स्टोरी सुनाते थे या आप एक टीचर थे तो ये एक सफर है इतना सालों का such a big like history you have So how do you feel today when we call you as internationally renowned storyteller and we are so proud to say all this. So how do you feel when I am reading about your all these things? How do you feel when I am reading about your all these things? पहला दन्यवाद खुदा की क्योंकि वो सब जैसे की puppeteer है ना सब हमको manipulate करते लेकिन मुझे ऐसा लगा कि Throughout the journey जैसे की पहला जब मैंने इसमें खदम लगी थी तब मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मैं कहीं पहुंचुन की आंटने का इच्छा था आपको पता है आप भी टीचर थे तो एक टीचर के वेज़े से हम अलग अलग तरीके से हमारे बच्चों को हम और इंक्रेस्टिंग और ये 40 मिनिट्स जो पीरियड है एक पीरियड के बाद दूसा पीरियड ये सब जैसे इंक्रेस्टिंग बनाएं और मुझे पहले से ही ज जब मेरा एक बच्चा भी पैदा हुआ था और जितना उसका उम्र है उतना ही हमारा ये स्टोरी टेलिंग का उम्र भी वो शायद 42 यर्स हो गई लेकिन तब तो पता नहीं था ये अवैर्नेस नहीं था कि हम कहानी बता रहे हैं क्योंकि हम जब तरीके अलग-अलग धूंते है तो धूमने के बाद उसको जब हम देखते हैं और उसको बांटे हैं हम वहां तब काहिम नहीं मिलता कि ये क्या है सिर्फ we see the joy in children's faces तो भूलो मैदम कल miss दूसरा कहानी बताएंगे क्योंकि ये history lesson कैसा interesting आप बनाएंगे हम बाहर जा सकते हैं हम pond के पास जा सकते हैं या कौ कौन सा कहानी अब क्या हमें बताएंगे कौन सा चार्टर है ऐसा क्यूंकि उसके बाद मैं उसको एक fact file जैसे की आप explore कीजिए कि ये जो मैंने कहानी बताई आपको evolution of man की जैसे की from ape to human being ये सब आपको लाइबरेरी में कहां मिलेगे और अपना homework में वरक्षीट जैसा हम दे तो उनको बहुत अच्छा लगा कि ये वरक्षीट जो है वो बे अलग तरी ती परता और मैं बाहर उनको लेकर out of classroom experience भी करने के लिए मैं तयार थी क्यूंकि I must be grateful कि ये जो हुआ वो क्रिश्नमोटी foundation school में पहला जो school में था मैं चोटे बच्चे जैसे की nursery को उनको मैं तो ल chewing gum खाते था उसका एक कहन ऐसा बता थी लेकिन मुझे पता नहीं कि चला कि I am creating a school लेकिन बच्चे लोग तो बहुत अटेंटिव बहुत अटेंटिव बहुत अटेंटिव फेर वो स्कूल से हम दूसरा school चले गए जो से एक क्रिश्वार के पापक के school और उन्होंने मुझे English बना दिया और हिस्टी तो बहुत बोरिंग है मुझे भी बहुत बोरिंग लगा जब मैं उसको पड़ रही थे अपने स्कूली लेकिन मुझे यह अच्छा लगा कि मेरा पोईटी तीचर और लिटरिक्टर वह और बहुत इस थरीक तरीके जब अच्छा लगा और वह मन में ज सब्सक्राइब करें लिटरिक्टर अच्छा लेकिन अच्छा लेकिन हमारे जो रिवाज है यह तो पहला ही था हम कुछ नया नहीं बता रहे थे सब लोग अपने अपने घर में तो कहानी बताई थे थे 20 साल से हमारे इंडिपेंडेंस के बाद बहुत न्यूक्लियर फैमिली होगे और इसके लिए टाइम नहीं था तो जब मैं यह स्टोरी टेलिंग बता रहे हैं एक दिन लाइट्री में क्यूंकि हम लोगों को पता तीचस को इतना अच्छा नहीं लगा यह क्या हिस्ती ऐसा इसको हम निकाल दे तो डारेक्टर में बोला नहीं नहीं मैं देखी हूं पीटा जी वह हमेशा जब प्री पिरियड मिलता है तो लाइबरी में वह पढ़ती रहती तो हम एक काम करेंगे कि उनको एक लाइब्रेरियन बना देंगे तो लाइब्रेरियन के बाद चुप नहीं रह सकते हैं हम तो टीचर थे 40 पिरियड तो हम सबाल रहे थी मैं पढ़ रही थी तब लिखने शुरू थी यूस पेपर के लिए और तब बच्चे लोग आते थे और जोड़ के वापस चली जाते थे और इतना बड़ा हूं बोलते थे थे कि एक दिन में पढ़ी है या फिन अच्छा इतना जल्दे आप पढ़ने को आप आपका मन लगता था मुझे इतना I can't read it so far आप मुझे बताये यह क्या है ताकि मैं भी उसको पढ़ सब्सक्राइब लेकिन तब वो तो अहां ऐसा तो मुझे पता चला कि वो just show off करने के रिए एबुक लेए तो कैसे इनका वो How do we inculgate interest? तब मैंने actual storytelling जैसे की classics के तो एकदम expression से जब एक बहुत important part पहुंच गे जैसे की एक शेर ता और तो पहुंच रहा था और इतने में बूद क्या हुआ उसके बेल गोड को तो बताओ बताओ क्या हुआ तो उनको इंट्रेस हो गया तो मैं बोली की वो बुक पढ़िये और from that book you'd get the rest of the story so everyone used to rush for the same book मेरा डारेक्टर अपने डारेक्टर तो बहुत अच्छे थी वो बोले गीताजी आप आप सेलेक्टेड बुक्स आप एट कॉपी या दस कॉपी सेम स्टोरी का आप और कर दीजी तो आप बेरी पॉपलर लाइब्रे रिया और एक दिन जैसे मैं आपको बता रही थी की बग्वान तो बहुत दयालू है वहां से देख रहे थे और वहां से एक विंक हिया ऐसा तो एक लेडी ने बोला की बहुत अच्छा तरीका है ने तो अट्राक्टर चिल्रन तो क्यों आप मुझे एक summer camp, seven days, यह था 1996 में तभी भी मुझे पता नहीं था, मुझे इतना खुश हुआ कि कोई यह creative, creative endeavor को recognize कर रही तो मुझे बहुत अच्छा, and I must thank for a lot, क्योंकि पहला जो workshop था, seven days का था और दूसरा एक अच्छा एक अधनी जो Times of India की है, वो अपने बच्चों को हमारे यह यहां बेश दिये, और last day में उनोने, मेरा sounds में तो यह line and the mouse story, voice modulation से कर रही थी, और when I did that, उन्होंने एक कॉलम लिखा, कि में इस तो इस तो इस तो इस तार था, उसने मुझे पंड दिया, दूसरा स्टार ने रेकिनेस किया, और एक नक्षत्र ने आके बोला कि, आप क्यू नाई एक इंजियों के तिये, एक इस एक इस ट्रेनिंग, oh training, मेरा पहला ओपर ता ट्रेंग करेंग रेकिने, उन्हों भी अधन्स ते, तो मैं सोची, अच्छा, इस अच्छा, इस तो इस तो इस तो इस, तो पिंच्छना ट्रेंग, तू एक तब जानुट्ट।, तो इस तो शूज ओज़गर से तू एक आउर्स, जू सिर्व थी, कभी भी no time to think मैं क्या कर रही है मुझे कौन रेकिनिशन देगा why am I doing the right thing is it called storytelling इसके ने कुछ वक्ती ने इसके इसने साल बीट रहे और बहुत सारे 2005 में हमने फेस्टिवल किया तब मीडिया साब अमारे बारे में ही बुट क्या वाँ क्यूंकि तब तब कोई नहीं था storyteller थे था so people call me for other countries that's what I wanted to know कि आप अभी आप उस समय यहाँ पर इंडिया में थोड़ा थोड़ा शुरू किये और रिकनिशन मिला चप किया और इंटरनेशन लेवल पर जब पहली बार कहीं गए how did you feel it कि oh my god really giving booze bumps I hope पहला story telling abroad में जपान में जपान और अर इंडिये तोसो बच्चे थे तोसो बच्चे थे स्कूट से और पहला बार मैंने पुपट स्टोरी बना के क्यूंकि I thought language भी आसान होगे क्यूंकि उनको इंग्लिश की पथा ता लेकिन they could not express तो और बहुत शाहिए थे बच्चों तो मैं सोचा तो यह परस्न पॉल्ड उन्होंने बोला कि मैं प्यानो बजाओ की और आप कहानी बताए और बहुत सारे मैंने मैंने माइन देशा है जैसे कि तून और यह पपट ऐसा मुविंग एन्हांस और फिर एक्स्प्रेशन तो आवास मैंने ठाई किया था उनके साथ फिर मैं चे लगा कि इस ब्यूटिफुल फीलिंग क्योंकि बहुत सारे उनके न्यूस्पेपस में हमारे बारे में लिखे थे और I was very happy because the children were so affectionate मैं जब स्क्रीन के आई ये पपेट के बाद साथ उन्होंने एक्दम आए के मुझे एक्दम कर दिया और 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 एक्दम आपने लिखे बहुतुल्ड़ आपनी चिल्रन आप एक्स्प्रसिव लेकिन और हरे अबर फॉर्टिव चिल्रन ने अपने अपने बाद में एक औरिगया में का पीस रखा था और उन्होंने मुझे ऐसा एक जिफ दे दिया वो जो औरिगया में पीस था उसका और और जिफ आई स्टिल आप क्यूंकि बहुत मैं उसको रलिश कर दी हूं की वो अपने आपने पाह हर में खीस दो फ। zij्खा और था मैं यह व stereotype क्यूंकि बहुत बहुत मैं ईंपने आई स्टेंटरूा ठवुत ने इन कीूंकि whole energy comes over there so what does a story mean to you um for me it's more like an avatar yes that's what because your face really just shines at that time and you are just the story approaches you you don't have to go for the story you why this particular story comes to a particular person and becomes that of that you know and why i had to tell this story so many times they don't last sometimes you don't know why relationships sometimes we get a soul connection even if you meet them after eight years or ten years oh connect i said yes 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 i can feel that we all can feel that when you tell a story actually so that's why i said what is that like what do you feel when you feel that okay i want to tell a story and immediately that face really shines up and then you go deeper into that right so when we all like most of us are here storytellers now so as a storyteller what do you feel that the quality we should have utmost the first quality the first foremost quality that a storyteller should have to like be impactful first of all uh um i i feel humility is and gratitude uh this is very easy for us uh to say i am a storyteller so we are only prisms it shows seven colors through which the story has to pass but but i am a storyteller and i will get the world i have to do this and this and this and i and i and yes identification crisis or feeling do i get a response to it is there it should be there but you should always have a parallel line as if we accept accept the moment accept that story i love the story to flower not you the story should remain with the people don't ever let it get to your head yes just take it as a beautiful profession of giving whether people respond don't respond whether you're going through time and no prejudices and no opinions we have a big role people look at you so we should not spoil it and we should be very careful so i have to be very careful when i say something whether it is political economical or otherwise i have to be both awareness and for me it is more like meditation yes i think a storyteller is a meditator oh okay very nice very nice man so uh previously also children used to listen to the stories right but now nep 2020 they have come as like pedagogical way of storytelling like they are just saying that storytelling should be taken as a pedagogy so why suddenly they have thought of like this it was already there but uh it was already there but uh behind it now you know they even four front me la diya asa what do you think that stories say educators why do you want to listen to the stories in class in class why did it have to be so much so that now all of the places are storytelling storytelling they are all are asking for that suddenly i remember i remember it has become like an ism जैसे कि any other subject, तो यह मुझे डर है, कि the storytelling का value जो है शब्द और expression, this cannot be measured, इसको आप measure करके एक बुक में नहीं प्रिंट कर से, और अगर प्रिंट करें के तो हम जो पड़ते हैं, it is different from what we tell, तो इसके दिए अगर तैला कुड़ा research करके, training देके, spirit teacher को यह बर्डन हम देंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि everything, any change, has to have a preparation, बिना preparation कुछ भी देंगे, तो वो पढ़ेंगे, एक ता कवा वो काला था, प्यासा कवा था, मैं भी प्यासा कवा की कहानी बता कि माडम, ऐसा बोलें, क्योंकि उनको जैसा, it's just another way of getting it out, तो वो प्यासा कवा गया और वो पत्रना अला, उपर पानी आया, वीके, चले गया, आच्छा, चिल्रेन अभी बत्चों के लिए प्यासा कवा के बारे में, तो यह वाटर के बारे में हम खुछ बात करेंगे, और फिर सेक्स कुछ निकालिए, और सेम, तो यह हम जो शिफ्ट करें हैं, जैसे की रोट मेंतर से इंटेग्रेटेड लर्णिंग को, इसके लिए अगर हम ज्यादा वक्त प्रिप्रेशन और ट्रेनिंग को देंगे, तो इट विल इक्विप थे टीचर्स, यह मुझे अभी लग रहा है, it's a good thing, क्यूंकि, see everything is a cycle, हम of cyclical है, पहाड को पहाड देगते हैं और जो यह पेड़ है उसको पेड़ कहते है, फिर हम देखते हैं, हम सोछने लगते हैं, पहाड भी पेड है, पेड भी पहाड है, इंटेग्रेट है, हम बोल्स्uellementन Midwest है, और यहां की जो अगरेंफ काइश्टिक हैं, तो जो हम सेना तो ये साइकल में what we lack especially in India मुझे ऐसा लगता है we are all very capable, teachers are very smart, लेकिन उनका अगर training देज़ जाए, खोड़ा साथ, it will help along. में में सब डालके, dryer डालके, सब को सुका देगे, फिर तूचरा एक में तड़ाएगा. So ma'am, आपने stories अलग-अलग जगा गए, आपने बहुत सारे storytellers को सुना, और फिर आप लिख भी रहे थे, और फिर सामने ये चीज़ आगई. Written by ma'am, Tales from the World. So ma'am, ये जो stories आपने लिखी हैं, और इसके beginning में मैं पढ़ रहे थी, and you have written your experience, and beautifully done. मैं सबसे बड़ी दे, इस इलस्टेशन भी बहुत सुन्दर हैं, और हाथ में पकड़ने में बच्चा हो, बड़ा हो, सभी इंट्रेस्टेस को पढ़ेंगे. हना, तो मैंने भी इसको पढ़ा बहुत अच्छा लगा, और हैवी नहीं है कहीं से भी, it's not heavy at all, it's so simply written, ma'am, बहुत अच्छा, और काफी आपने detailing किया है, कोई भी मैं देख रही थी, बहुत सुन्दर आपने, उसका चाय आंकन जो कहते हैं, बहुत सारा सुन्दरता से किया है, that scenery, और सबसे बड़ी बात है, आपने इसके पहले भी लिखा है, और इसके बाद में भी लिखा एक नोट, है ना, और इतनी सारी जगह आप गए और आपने जब सेलेक्ट किया, यह तो एक बहुत डिफिकल्ट काम है, क्योंकि आपके पास तो मुझे लगता है, प्लशे लगता है, क्योंकि लिखाओं किया और जा ही, यह तो आक लगता है, झापते हैं, तो बना मुझे नहीं तो घंकि कह बजा हैं, जाए क्योंकि वाह हैं तो मुझे हैं, इसके वाह रिखिते लग़ता हैं, बहुत बहुत सारे पेवरीट कose एक कहानी, आइसलेंड से एक और नॉर्वेय और स्वीधन के कहानिया, बहुत सारे हैं, लेकिन मैं उनको जो पेज रही थी, तो पहला उन्होंने कहा कि नेरेटिव पॉर्मिया बेल थी, तो कि ऐसे हम कहानी बताते हैं, इस बडरी डिपरंदे हैं, तो यह नहीं नहीं को बेजने के लिए शुरू कि, भी पॉरा नहीं कहानी को शुंते पॉर्ड़ू, उनको बेजने के लिए शुरू कि. पहला एडिटर बहुत हपी थी और शी वस अलमोस अप्लिटिंग जैसे की कुविड आगई और उन्होंने बोला अभी हम पुबिश नहीं करेंगे और दूस्वा जो सब इन्हों आएगी शी विल टेक चार्ज उन्होंने बताया मुझे की मैडम आप बेंडरैटिव स्टय लेकना ठीक नहीं लगता है आप ये जो रितन जैसे की पढ़ने की स्टया मैशना है बैसे इसको इसको कि लिए पस्ट करना है दैक्ष और इक शीयों में आप इसको कि सब यह यह नहीत और अचाली जायेगा और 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 अटेंशन और वर् सब चेंज करके उनको बेचेंगे, यह सब कहानिया, यह सब कहानिया में इच सब एदितर चूज वन सेट, किँष्य कहानिया इसमें पबलिचेंगे, तो मैंने रिया फस्तेर का सब कहानिया इसमें भुपेशके, बुस्तेर का सब चेंगे और्टम सेफ्यल गएखिवरणी, यह सब कहानिया, तो यह सब देंगे इचenda कि क прям आट मAREूनके यह सबना अग्सिए, यह समेरे अधिया कि गmont you have taken out, okay, you are liking this, oh my god, but you know what, they have selected in such a way, that if you have a child, you will also be happy, yes, yes, so I wanted to actually bring it out for adults, but they were saying that today, of course, I am now 65, I started when I was about, you know, 20, 21, so last 40 years, there has been a lot of change in children, who are we, Harry Potter, but they, I was telling them, they have selected like that, because I have read, yeah, I have read, like children will really enjoy what I feel, we will enjoy, but children will equally enjoy, not tough, it is very simply done, and the story selection also, there is nothing adult type, it is very good, so I think children will pick up, I was very careful about them, the word you say, yes, yes, very simple, yeah, even I like the story of the elephant, there is no problem, I like the story, yes, purupa the elephant, they are good, all stories and all children love that, K-guru, yeah, yeah, and there is a difference in the levels of the children's reading, right, now, some children are very forward, they are very of learning, sometimes, sometimes, at the base level, yes, so I, I felt, uh, which is very simple, very simple language, and very beautiful, and like, what I felt is, it's good, in a small size, it's a good size, it's very beautiful, it's easy to carry, and beautiful colors, my children also, mama, it's very good, colourful, beautiful, I just, look, oh, wow, it's very beautiful, so I said, I'll give you a surprise, because you didn't know that I have bought it, so ma'am, aaj, International Women's Day, and that's why we chose, especially, to call you here, so, and this is my show, which is actually for entrepreneurs, how the struggle, journey, which we talk about in which we talk about, how you felt, like, salary is easy, in a month, you get in balance, okay, but what about an entrepreneur, like storytelling, like entrepreneurship, and today, so, what do you feel, how was the journey, like fulfilling, and yes, uh, satisfactory, and so, for today, like, so many women who are working, like, entrepreneurship mein ja rahe hai, apna kaam karna hai, so, uh, what do you want to say them, kya message aap dena chahte hai unko? So, first of all, I think I forgot, just like my storytelling journey, happy Women's Day to everybody, yes, and especially to you, Usha, who's also been, and, uh, to all the wonderful women who are listening to me today, and we all are beautiful from here, is what I feel, we are so close to the earth, but, uh, though I believe in the very concept of Ardhan Aadishwara, which is, we have both half men and half women, uh, kabhi-kabhi, uh, my husband now tells me, you should have been born as a man, Oh, so, uh, uh, dub aapa entrepreneur dhul rha e hai, na, to, kabhi-kabhi, humko bhi ajsa lagta hai, kihaayat merah parents, bohut, uh, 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 they were probably wanting a boy first, I think, uh, and, uh, somehow you get, uh, you be born as a girl, right, so, we have a lot of qualities of man, like, I'm not scared of the dark, which I use, as a, uh, tactics, or strategy, uh, क्या करें वे समभाल है और कोज़ फिरे दो नायरोन अगलता है जो इसका पूल किया गाला है। तो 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 नायरोना बेटापना लियर। आजा में गलता ही आज गलता हैं, तो नायरोना है। एक बड़ा कॉंप्लिमेंट मुझे एक साथिस्पाइशन मिला कि लोगाट फीपल इस तो कम इंकुड़ी मैं एक विमन कम एंट तेल में यू इंडियन विमन तो बने लागविजिस यू मैंने सुमनी तिंग्स अब सारी भी पहनते हैं और यह you also carry the thing, you are able to run, you're able to win, you're able to travel, you're able to adapt, this that was not to make me feel good we are able to adapt us so much to it though we have the West in many things let's take only the good things from them and not a everything इसा मुझे लग रहा है कि there are certain innate natural qualities अमारे अंदर इसको आप होना जाए है क्योंकि you lose yourself यहां तो हम slaves नहीं बनना है दूसरों का हम अपने freedom see one of them one of my friends will always tell that don't tell the man he's not giving me freedom you must take the freedom I suppose आप अपने स्वाराज को आप लेकर रखिए क्योंकि you're capable you're capable and nobody can do anything nobody can do this fear क्यों है अपने अपने ये गिल्त और फिर इसको निकाल और I want to tell them that be completely free of any guilt don't let anyone nobody not a mother not a father not a husband not a child make you free duty because each one of us is capable each one of us is beautiful and each one of us is unique और कंपर मत कीजिये किसी के साथ क्योंकि अपने आप में आप बहुत अच्छे है और बहुत सक्सेर्फुल है the very fact that we are breathing we are living we are doing we are being itself is a great achievement so I tell them to tap and say I am capable so this is something that I want to tell the women at all times don't have envy or anger don't keep comparing go deep and be happy with yourself and you are all great we are all great people so from here only a woman can think I be a woman can do so much and we are blessed to be a woman this is what I feel a blessing here don't curse that you're a woman woman is capable of 150 yes million things and I have seen it in my own life yeah so I think it's very important to accept yourself to love yourself and fill with love and keep giving because only a woman can give you give to love or you will be filled with love isn't it I feel like when we are our age we are filled with more love I feel like this is something yeah correct as we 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 हम ही अपने दीवार को हम बनाते हैं यह दीवार मत बनाएगे, यह दीवार से बाहर आईगे इस पॉर्टाइब मैं, आज के दिन आपकी बातचीत करना बहुत ही सार्थक रहा रहा, really it was so good, I can't tell you and we have three ladies with us, so I am involving them now in the gallery we are going, so they can also ask anything you want to tell, आप जो खुलना है वो सकते हैं, Chainika is there, Shweta is there and Vanessa is there, so please, most welcome now the platform is yours बात करिये कुछ पूचना है, कुछ बोलना है बताओ Chainika very happy women's day both of you, ma'am and really, it's really a blessed day for me today that today I got Geetha ma'am here I'm really blessed, I can't express my gratitude, really I'm also feeling so good, I can't tell you really speaking, yes Vita, you wanted to say something so I wanted to ask Geetha ma'am about her experiences in rural India because she, I think you went to deeper parts of India much before everybody else did and you still continue to go there and your experience in working with NGOs and across India I mean that's very, very, very interesting to hear and also with the tribal regions and Daliva so I actually stayed with the tribal women more than three months at the stretch so I used to spend a lot of time and I used to have that kanji that they have rice, soup, water in the morning for breakfast and that's when I felt that I am very brave and I am great see I can sleep under the stars and I can adapt but when they were talking about their stories I used to have that kind of child marriages and the children by 12 and they still wanted that children should not miss out and what we will do, we will become teachers they were just farmer women but they were saying that we will do it and all the husbands used to drink and take the veda money also so I was thinking, what a mind nothing compared to all these women so first I took it as a very important task and we created 220 learning centres in Kingling like in the temple and they made it and you won't believe that when I was giving training I was giving a story about how to tell the story so there was a dry bell so one of the ladies actually jumped into that way I was looking at the reflection so the other one is listening and whatever sound and she was so good she was wearing a sari actually she jumped into the middle and she said see that is how the lion died so I was thinking our urban people are not so flexible they were so good and they had such wonderful voices they sang the story they created and the first letters they said that we will get it all done and the cloth that were using them I made puppets so now my husband is in the centre so we gave that as the first idea we got out of making a kit so this gave me more than 121 NGOs and the first year I used to only do for rural the story for urban started much later most of my time was with rural so thanks for asking Vanessa Vanessa you want to say something Vanessa yes firstly it's a wonderful experience watching Gita ma'am in action I always am in awe ma'am that's how you maintain your energy levels I've met you personally four years back and Katalaya has been a life changing experience for me definitely thank you yes so ma'am my question to you is we've learnt definitely a lot from you and keep continuing learning in fact even today I'm really in awe of how you approach storytelling and you integrate it you know as us but what do you think ma'am is the greatest challenge for budding new storytellers you know like what is something that they need to never forget I know I remember you mentioning humility humility but as a but as a skill what is a budding storyteller needs to focus on like you know from offline we have come to online and now it's back the transition so it's like you know very soon we are all going to like meet children and then you know interact have workshops so what is that one thing or you know some tips of how we as storytellers can make that difference make that link you know so I can I just suggest a very small thing yes ma'am whenever you go after something you know you won't get it like a butterfly like a butterfly you are yourself yes yes yeah well yes ma'am completely things will come to you okay so best I feel what we need today in the world is peace within oneself which you have a lot of peace thank you I know that very well don't do anything don't exert don't pressure you give your 100% and don't get stressed because when you're telling a story you're also passing the stress I'm seeing lots of storytellers who are saying you know what happened you know you don't have to do so much at all right yes let's not underestimate children it is just like a conversation how do you talk at home just like that isn't it you don't think too much for talking to your child at home right absolutely yes you are fantastic as a storyteller and I think you have discovered your puppetry as one of your skills and the best is if you're not satisfied with yourself you can never be satisfied there is 1 million you will want 2 then 2 million you want 10 10 million you want 20 there's no end to it at all so this wealth that you have within you just keep giving only thing is don't get hurt don't expect keep going don't get pressurized by anything because you're doing a beautiful job thank you ma'am thank you and just keep doing what you're doing in the best possible way always try to be better than the best in yourself yourself yes ma'am you be better than your best yes ma'am thank you ma'am thank you ma'am thank you ma'am really good nuggets you have given today thank you thank you it is such a natural thing to tell a story but that is a lot of people it is a lot of people so they don't get hurt they don't get hurt that is overdue so be natural speak and say and do it so Geeta ji today you have been doing a lot of things and had a lot of fun thanks a lot that you came here you accepted it was really lovely talking to you I felt very blessed actually to be very frank Usha ji I am a great admirer of yours what it is a great thing it is a lot of effort it is not easy that is a skill as I told you I don't go after anything I don't chase anything when I got this email that I wanted to interview you for Women's Day I said oh ma'am she says Women's Day wow and Usha ji wow so this was my yeah I am so thankful I am so thankful I am so thankful I am so happy I am so blessed I feel because only you know this is Satsang which two souls recognize and you are a great story teller today and I want you to grow and be as beautiful as you are thank you so much ma'am thank you for your blessing I am so thankful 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 because I told you in the beginning that I used to see your videos and I watched you already read a drop of this story video I have heard it it was a drop that I have heard it years ago पहले, तो मैंने का अच्छा ये भी होते हैं, मतलो, at that time I didn't know about the storytelling thing at all, कि भही, storytellers कुछ होते हैं. Then I saw Jeeva Ma'am's also one, तो मैंने का रे बापरे, एक से एक कलाकार यहां पर है से, I was always in awe for you too, I must say that. तो बहुत अच्छा लगा कि आपको मैंने मेंने मैंसेच किया and you accepted, I was really, I said, बहुत बहुत प्रे मैंने को देख लेके, I was dancing, I will tell you really frankly, I was dancing, Gita, मैं आरही है, बता है क्या है? So I'm so thankful that you accepted and we are here today, और इतना अच्छा दिन है अज न, Women's Day. I know. I really know so much about women. I was reminded of Joy Mukherjee. बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरदादी. बहुत अच्छा मैं, बहुत अच्छा, मज़ा आ गया. बिल्कुर, मज़ा आ गया, अब आप दिल्ली आएं, तो कभी जरूर मिलेंगे. Thank you so much. पक्का. पक्का, पक्का. Thank you. Thank you to all my great people. Thank you. Thank you. Thank you. झाल झाल